Netflix film Amar Singh Chamkila release हो गई है। फिल्म लंबे समय से सुर्खियों में थी। फिल्म में diljit dosanjh और parineeti chopra लीड रोल में हैं, जबकि फिल्म का निर्देशन imtiaz ali ने किया है। imtiaz ali ने पंजाबी सिंगर amar singh chamkila की जिंदगी को फिल्म में दिखाया है। जाने कैसी है ओटीटी प्लेटफॉर्म Netflix की मूवी amar singh chamkila। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूले। आइए जानते हैं आज के वीडियो के बारे में। कहानी पंजाबी सिंगर amar singh chamkila की है। पंजाब के ओरिजिनल रॉकस्टार कहे जाने वाले amar singh chamkila ने 20 साल की उम्र में अपने गानों से धूम मचा दी थी। महज 27 साल की उम्र में उनका कत्ल कर दिया गया था। फिल्म में chamkila की जिंदगी के अहम पड़ावों को दिखाया गया है। imtiaz ali ने कहानी को चित्रों और एनिमेशन के जरिए भी दिखाया है। इस तरह से उन्होंने अच्छे से chamkila की लाइफ को पर्दे पर उतारा है। हालांकि वो chamkila की जिंदगी के बारे में कोई नई बात पेश नहीं कर पाते हैं। जितना उन्होंने दिखाया है वो कहानी उनके चाहने वालों को जरूर पता होगी। इस पंजाबी सिंगर, उनके गाने और कुछ पड़ावों को स्क्रीन पर देखकर अच्छा लगता है। imtiaz ali जब we met और रॉकस्टार जैसी फिल्में बना चुके हैं। उनकी पिछली दो फिल्में जब हैरी मेट सेजल और लव आजकल बॉक्स ऑफिस पर कामयाब नहीं हो सकी। इस बार उन्होंने हाथ ओटीटी पर आजमाया है। उन्होंने विषय अच्छा चुना और उस दौर के पंजाब को अच्छे से पर्दे पर उकेरा भी। chamkila की कहानी जितनी उन्हें मिली उसे दिखा दिया। फिल्म की लेंथ थोड़ी कम की जा सकती थी। बाकी सब ठीक ठाक है। यह इम्तियाज की अच्छी कोशिश है। diljit dosanjh ने chamkila का किरदार निभाया है। वो इस किरदार में गहरे तक उतरे हैं और कैरेक्टर की बारीकियों को भी उन्होंने अच्छे से पकड़ा है। एक्सप्रेशन भी जोरदार है। अमरजोत के किरदार में parineeti chopra ने उनका अच्छा साथ दिया है। जो chamkila के फैन हैं, जिन्हें chamkila के गाने पसंद है, जो diljit dosanjh को शानदार एक्टिंग करते देखना चाहते हैं और जो पंजाब के इस सिंगर के बारे में जानने में दिलचस्पी रखते हैं, उनके लिए यह अच्छी फिल्म है। अगर आप chamkila के बारे में कुछ नया जानने की उम्मीद करते हैं तो निराशा हाथ लग सकती है। कुल मिलाकर इस फिल्म को एक बार जरूर देखा जा सकता है। पूरा वीडियो देखने के लिए हम तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके हमें अपना सुझाव दें, ताकि आपके सुझाव पर विचार विमर्श कर सके। अगर आप नए यूजर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।